हाई फ्रेंज मैं सूधिया है और आप देख रहे हैं बॉलीवड क्रेजी आज मैं बात करूँगा के बारे में तो मुझे कहा गया कि कुछ फणी वे में आप अगर बताओगे तो जादा अच्छा रहेगा के बारे में कुछ लोगों ने का कि थोड़ा फण आप करते हैं तो चलिए कोशिश करता हूँ थोड़ा अलग तरह से आज न्यूस बताने की के बारे में पहले आपको टॉपिक बता दो क्यार के ने काफी जादा वाहियर बाते की है शिवाय के बारे में अब बात करते हैं क्या क्या कहा और किस तरह से कहा अपने ही टोन में मुजिक भी कहीं बज़ रहा है और दिवाली का महौल है तो सबसे पहले हैपी दिवाली आप सभी को चलिए बात करते हैं अपने अंदाज में क्यार के वो जन्तु है जो मुंबई के अंधिरी वैस्ट में पाया जाता है क्यार के एक ऐसी बला है जो बिना बुलाय आ जाती है और बिन बताय परेशान कर देती है क्यार के सभी से जादा खतरनार और सभी से जादा बेकार इंसान है क्यार के ने जब भी मुझ खोला है हमेशा गटे ही सामने आया है तो क्यार के ने हाल ही में वापस से एक बगवास की वापस से गटिया पन अपना सामने लाया हाल ही में क्यार के ने आ वो तो आप जानते ही हो अजी तेवगर ने एक वीडियो रिलीस किया था अएक ओडियो रिलीस किया था जहां पर क्यार के यह कबूलते नज़र आये थे कि उन्होंने 25 लाग रुपे लिए थे करन जोर से उसके बाद क्यार किया क्या हुआ वह आप भी जानते हैं बकायता जीज होने का वक्त आया शुकरवार को शिवायर वैसे क्यारके ने कहा कि यह वह मुवी उन्होंने डेख ली है इसके अलावा एक साथ कही सारे टुईट पोस्ट किये टुउटर पे जहां पर क्यारके सबसे पहले तो शिवायर का जो स्टार्टिंग में शिवायर नाम आता है फिल्म है वो शूट के वो फोटो में निकाला उसका और पोस्ट किया ट्वीटर पे और क्यारके ने कहा कि लो मैंने मुवी लीग कर दी है अब क्यारके ने मुवी लीग कर दी ये बाद जैसे ही पता चली रिलाइंस इंडस्ट्रीज को जो फिल्म को प्रड्यूस कर रहे और उने पखाय थैए एक नोटीस भीजा कियारके एगर पे कि अब तुम्हारी अब लगेगी अब तुम्हारी अब बजेगी तो उसके बाद क्यारके ने यहां तक क्यारके शांत नहीं रहे कियारके ने कुछ और सारे फोटोस डाले चिड़ाने के लिए आपको तो पता है क्य यारके ने यह भी कहड़ाला कि मैं अजहेद्योगन के ओफिस में नौकर की तरह काम करने के तयार हूं अगर शिवाय चली तो अब भाई तुम्हें ही लगता है कि शिवाय चलेगी नहीं बाकि दुनिया को पता है कि शिवाय चलने वाली है तो आप तो रेडि हो जाओ अजहे धी कोई देञता होगा शायद कोई पसंद करता हुगा यदि आपका नाम देने और लोग पहली बात वे बहुत सारी चीज है ऐसे प्लेशिक है यूसके बाता तो जा ले उसके शिवाय के और साथ ही ये भी कहा कि मुझे पता है शिवाय की स्चोरी मुझे पता है शिवाय की स्चोरी धी दे बताने लग गए कहा कि 20 में स्टार्टिंग में कुछ नहीं है उसके बात भी कुछ नहीं है शिवाय अगर मंडे तक चल जाती तो मैं अपना मैं रिव्यू करना छोड़ दूँगा मैं कुछ नहीं करूँगा मैं सिद्धा उसके घर पर जाके जाड़ू पूछा जो भी मैं अपना नौकर बनके काम करूँगा जिन्दगी भर भाई तुमने पहले भी कई साई चीजे कहिए जो तुमने कभी नहीं की अब क्या नएा सूच कि आये हो कि पब्लिक तुम आइ सुनेगी तुम जोuję कोई नहीं सुनता और आद देखते वह ही लोग है जो जैसे है वरना तुमें देखता है भी कोई नहीं क तुम जो ऐसी हो जिससे लोग दूर देना चाहते है पता नहीं करण जोर का नाम तुमने कैसे ले लिया करण जोर मुझे पता है इसमें इन वॉल नहीं होंगे जिस तरह से तुमने कहा कि पचीस लाग रुपया तुम्हें मिले है करण जोर से क्योंकि एसे फिल्म में गर मुझे नहीं लगता है करण जो इतने नीचे जा सकते हैं जहां तक शराज दिवगर ने किये हैं तुम्हारे साथ जो भी चीजे की है वो मैं तो बोलता है बहुत सही की है तुम्हें तो या सबक सिखाना चाहिए पूर फिल्म इंडस्टीर एक करेंगे भाई तो यह तुम्हारी जो एक लेवल है वो समझ जाओ तुम और तुम्हारी कुछ चलने वाली नहीं है कहीं पे भी क्योंकि बॉलिवुड सेलेबिटीज और बॉलिवुड के जो फैंस वो सब समझते कि यार अकल कहा है और किसे देखना चाहिए बस यह नहीं कि यह तुम नूटल नहीं हो तुम पैसे लेकि कुछ भी कर सकते हो जो पैसे लेकि कुछ भी कर सकता हो उसके जबान के क्या वरोसा कर सकते है तो यह क्यार के ने कुछ बला बला कहा शिवाय को लेकर और आई होप मेरा अजीब और गरीब पता नहीं क्या क्या बोल दिया इसे बेच में पसंद आया होगा नहीं में बदा देना review में comments में तो ये क्यारके ने काफी zhaadah बुडाबला कहा शिवाय को लेकर रिली आखिर फिल्म मोगी पहले दिनों में भी फिल्म अच्छी कमाल करेंगी और मुझह I hope क्यार के पहली बार अपने जबान पे कायम रहें अगर जबान पे क्यार के कायम रहेंगे तो आपको तो पता है क्यार के की जगा कहां पे होगी अजी दिर्गुन के ओफिस में होगी वो भी जाड़ों पोचा करते हुए आपके कुछ सवाल होता आप पूछ सकते हैं चलिए बाई